नमस्कार दोस्तों, मैं शुभम स्वागत करता हूं हमारे और आपके YouTube channel online process में। दोस्तों आपको मालूम होगा कि Bihar fasal sahayata yojana के अंतर्गत आवेदन करने के लिए सबसे पहले आपको ऑनलाइन आवेदन करना पड़ता है, फिर आपको यहां पर आपका पंचायत का लिस्ट का नाम आता है। अगर आपका लिस्ट में नाम रहता है तो उसके लिए दोस्तों यहाँ पर Document Upload होता है। फिलहाल अभी यहाँ पर Document Upload वाला प्रोसेस शुरू हो चुका है, नया लिंक एक्टिव हुआ है। वह कौन सा लिंक एक्टिव हुआ है, कौन कौन सा दस्तावेज यहाँ पर अपलोड करना है, सारी जानकारी दोस्तों आपको इस वीडियो में बताई जाएगी। मैं यहाँ पर दोस्तों आपको बता दूं कि यहाँ पर जो स्व घोषणा पत्र है उसको डाउनलोड करने के लिए भी एक लिंक जनरेट किया गया है। उस लिंक पर आप क्लिक कीजिएगा और अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डाल करके सबमिट कीजिएगा तो आपके नाम से स्पेशल स्व घोषणा पत्र डाउनलोड होगा और उसी को यहाँ पर फिलअप करके आपको वहाँ पर आपको अपलोड करना होगा। स्व घोषणा पत्र डाउनलोड प्लस यहाँ पर अपलोड करने के लिए दोनों के लिए अलग अलग लिंक जनरेट किया गया है। वो लिंक कौन सा है, कैसे हमें वो लिंक मिलेगा, इस वीडियो में हम आपको कंप्लीट information बताने वाले हैं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, अपने सारे व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर जरूर कीजिएगा। और अभी भी आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर हमने एक लिंक पर आया हुआ है जिसमें कि दोस्तों यहाँ पर खरीफ 2022 के लिए यहाँ पर दस्तावेज अपलोड करने के लिए बोला जा रहा है। यह दोस्तों जो है खरीफ फसल के लिए यहाँ पर दस्तावेज अपलोड हो रहा है। जो लोग यहाँ पर खरीफ फसल 2022 के लिए आवेदन किए थे उनके लिए यह यहाँ पर हो रहा है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं एक यहाँ पर आ रहा है स्व घोषणा पत्र डाउनलोड करने के लिए। अब यहाँ पर दोस्तों दोनों का लिंक मैं यहाँ पर आपको बता रहा हूँ कहाँ से मिलेगा। सबसे पहले आपको Online Process खोलना है। Online Process खोलने के बाद यहाँ पर दोस्तों सर्च बॉक्स आएगा, ऊपर में सर्च बॉक्स में बिहार फसल बीमा यहाँ पर लिखिएगा। यहाँ पर दोस्तों बिहार फसल बीमा यहाँ पर लिखिएगा तो आपको यहाँ पर मिल जाएगा। फसल बीमा लिख करके सर्च कीजिएगा तो फर्स्ट पर ही आपको वहाँ पर मिल जाएगा Bihar fasal sahayata Document Upload खरीफ 2022। ऐसे मैं डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन में लिंक दूंगा, वहाँ से आप यहाँ पर आ जाइएगा। नीचे यहाँ पर आइएगा तो पूरी जानकारी यहाँ पर बताई गई है कैसे कैसे Document Upload करना है, कैसे क्या करना है। Document Upload करने के लिए सबसे पहले इसके वेबसाइट पर जाना होगा, वहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर डाल करके सबमिट करना होगा। आपका मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा, ओटीपी को फिलअप करके आपको अपना डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है। अपलोड स्व घोषणा पत्र के माध्यम से अगर दोस्तों आप गैर रैयत हैं तो आपको मात्र यहाँ पर स्व घोषणा पत्र अपलोड करना है। अगर आप रैयत किसान हैं तो आपको यहाँ पर स्व घोषणा पत्र के साथ साथ खेत का रसीद या एलपीसी आपको यहाँ पर अपलोड करना है। उसके बाद फाइनल सबमिट करना है। तो यहाँ पर दोस्तों स्व घोषणा पत्र डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर लिंक दिया गया है, क्लिक here पर क्लिक कीजिएगा, आपके सामने यहाँ पर लिंक आएगा। आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर डाल करके स्व घोषणा पत्र डाउनलोड करने पर क्लिक कर देना है। अगर आपने 2022 खरीफ फसल के लिए आवेदन किया होगा तो यहाँ पर आपका स्व घोषणा पत्र डाउनलोड हो जाएगा। अगर अन्यथा अगर आपने नहीं किया होगा तो यहाँ पर आपका डाउनलोड नहीं होगा।
ये तो हुआ एक लिंक। दूसरा लिंक है यहाँ पर आपका फसल बीमा योजना Document Upload. यहाँ पर डायरेक्ट लिंक पर क्लिक कीजिएगा, आपके सामने आ जाएगा। अब यहाँ पर दो ऑप्शन आ रहा है आपका, यहाँ पर सहकारिता विभाग पावती संख्या या फिर किसान रजिस्ट्रेशन नंबर। तो मैं यहाँ पर किसान रजिस्ट्रेशन नंबर डाल करके यहाँ पर डालूंगा, सर्च करूंगा तो यहाँ पर दोस्तों अगर आपने आवेदन किया रहेगा, अगर आपका पंचायत का लिस्ट में नाम आया रहेगा तो आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। पंचायत में लिस्ट में नाम कैसे चेक करना है उसके लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया था। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर मैंने एक आर्टिकल भी आपको दिया था, वो आर्टिकल देख करके आप यहाँ पर पूरा कंप्लीट प्रोसेस देख सकते हैं। ये वीडियो भी यहाँ पर दिया गया है। अब यहाँ पर दोस्तों जिनका भी लिस्ट में नाम है उनको अगर उनका यहाँ पर Document Upload हो रहा है तो आपका यहाँ पर सबसे पहले रजिस्ट्रेशन नंबर डालने के बाद सर्च पर क्लिक कीजिएगा, आपके रजिस्टर्ड नंबर पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी को फिलअप करके आपको यहाँ पर सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद आपका यहाँ पर Document Upload वाला ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पर अगर आप गैर रैयत हैं तो आपको यहाँ पर गैर रैयत में आपको सिर्फ स्वघोषणा पत्र को यहाँ पर आपको डाउनलोड अपलोड करना है। अगर आप रैयत किसान है तो खेत का रसीद के साथ साथ एलपीसी को भी आपको अपलोड करना है। तो यही तो छोटी सी अपडेट दोस्तों आपको इस वीडियो में। वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करना मत भूलिएगा। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में एक नए एक नेक्स्ट टॉपिक के साथ।